हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं विनोद कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं jagriti ऑनलाइन क्लासेस के अंदर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अभी तक हमने देखा था अपने फाइलम कहाँ पर ऑर्थोपोडा, मोलस्का, इकाइनोडर्मेटा तक देख लेते हैं और इकाइनोडर्मेटा के बाद में स्टार्ट करते हैं हम किसको, कॉर्डेटा को। किसको स्टार्ट करेंगे हम, कॉर्डेटा को, ठीक है। तो स्टार्ट करेंगे। नाम से मतलब क्या चला है, कॉर्डेटा। कॉर्डेटा वर्ड कहां से आया, तो कॉर्डेटा कहने का मतलब जिसके अंदर नोटोकॉर्ड पाई जाती है। बात को समझना, जिसके अंदर नोटोकॉर्ड पाई जाती है। अब बात आती है कि सर ये नोटोकॉर्ड क्या होती है, तो पीठ के पीछे, पीठ के पीछे की साइड में एक न्यूरल कैनाल पाई जाएगी और न्यूरल कैनाल के अंदर मेरु रज्जु एक धागेनुमा संरचना पाई जाती है। अरे भी बात को समझो, पीठ के पीछे की साइड में एक धागा पाया जाएगा, उस धागे को क्या बोलेंगे हम, मेरु रज्जु। क्या बोलेंगे इसको, मेरु रज्जु बोलेंगे। और मेरु रज्जु एक दिमाग का हिस्सा होती है, एक ब्रेन का हिस्सा होती है जो ब्रेन से जुड़ी हुई होगी और ये होती है बहुत ज़्यादा कोमल और इसके चारों ओर भगवान ने क्या लगा दिया, यहाँ पर कंकाल लगा दिया। क्या लगा दिया भगवान ने, कंकाल लगा दी, हड्डियां लगा दी। तो जिसके अंदर, जिसके अंदर मेरु रज्जु पाई जाती है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, सुनना बात को, जिसके अंदर मेरु रज्जु पाई जाती है, मेरु रज्जु कहने का मतलब स्पाइनल कॉर्ड। क्या पाई जाती है जिसके अंदर, स्पाइनल कॉर्ड, स्पाइनल कॉर्ड पाई जाती है, मेरु रज्जु पाया जाता है, इसको क्या बोलेंगे हम, नोटोकॉर्ड बोलेंगे। और इन सभी सदस्यों को क्या बोलेंगे हम, कॉर्डेटा। क्या बोलेंगे इसको, कॉर्डेट्स बोलेंगे। अरे जिनके अंदर ये पाया जाएगा इसको क्या बोलेंगे हम, कॉर्डेट बोलेंगे। बात करेंगे जो भी अपने कॉर्डेटा होंगे उन कॉर्डेटा की खास खास बातें कर लेते हैं। सबसे पहली बात क्या होगी कॉर्डेटा की, हाँ भाई जल्दी बताओ इसके अंदर सर जो शरीर होगा वो कैसा होगा, अंग तंत्र होगा। कैसा होगा, अंग तंत्र होगा। कहने का मतलब सर इसके अंदर तंत्र पाए जाएंगे। क्या पाए जाएंगे इसके अंदर, तंत्र पाए जाएंगे। हम कैसे, कॉर्डेट, अरे हमारे अंदर क्या रीढ़ की हड्डी होती है क्या, बिल्कुल होती है। गाय भैंस शेर बकरी कुत्ते के अंदर सभी के अंदर रीढ़ की हड्डी होती है क्या, बिल्कुल होगी। पीठ के पीछे की और रीढ़ की हड्डी होगी और जहां जहां रीढ़ की हड्डी होगी, कहने का मतलब अंदर की साइड में क्या होगी, मेरु रज्जु होगी। बात समझ में आ रही क्या, बहुत बहुत आसान। अंग तंत्र पाया जाएगा सर शरीर के अंदर और इसका जो शरीर होगा वो कैसा होगा, त्रिकोर की होगा। त्रिकोर की कहने का मतलब ये सर जर्मिनल लेयर का बना होगा, एक्टोडर्म, एंडोडर्म, मीजोडर्म। इनके अंदर जो जर्मिनल लेयर पाई जाएगी सर वो कैसी पाई जाएगी, तीनों प्रकार की पाई जाएगी। कैसी पाई जाएगी इसके अंदर, तीनों प्रकार की जर्मिनल लेयर्स पाई जाएगी। और अगर मैं बात करूं इसके अंदर सिलोम की बात करूं तो क्या कॉर्डेटा के अंदर सिलोम होती है क्या, अरे सर बिल्कुल होगी, क्यों नहीं होगी। तो इनके अंदर क्या होगी, सिलोम इसके अंदर क्या होती है, उपस्थित होती है। अगर कोई नया बच्चा हो तो मैं बता देता हूं, सिलोम कहने का मतलब हाँ बहुत बढ़िया सर। सिलोम कहने का मतलब गट और उसके बाहर की जो शरीर की जो बॉडी की कैविटी होगी उसी को तो क्या बोलते हैं हम, सिलोम बोलेंगे। क्या बोलेंगे इसको? सिलोम बोलते हैं। सर बात कर लो साथ साथ में इसके सममित की भी बात कर लो, ये कैसे होते हैं? तो सर बहुत बहुत बढ़िया, ये कैसे होते हैं सर? ये होते हैं द्विपार्श्व सममित। कैसे होते हैं? द्विपार्श्व सममित, मतलब इसको काट दो, इसको काट दो तो एक भाग से क्या होंगे, दो भाग होंगे, मतलब एक ही ऐसा तल होगा जिसे ये दो बराबर पार्ट के अंदर डिवाइड होंगे। तो चार पॉइंट तो भाई साहब इसके अंदर हो गए सीधे सीधे, ठीक है, चार पॉइंट हो गए इसके अंदर सीधे सीधे एज it is हो गए, जो आपको लिखने अखंड पॉइंट कहलाता है। ये वर्गीकरण का आधार ही हमारा यही था। बात करेंगे कॉर्डेटा की। कॉर्डेटा की खास बात क्या इसके अंदर सर, अभी तक हमने ऐसी कोई बात नहीं कही थी, तो हम उनको क्या बोलेंगे? Non chordate. अरे सर बहुत बढ़िया, तो बाकी वाले को क्या बोलेंगे? नॉन कॉर्डेट। इसको क्या बोलेंगे हम? कॉर्डेट। ध्यान देना कॉर्डेट के अंदर भी अलग अलग वापिस प्रकार, ठीक है ना, अलग अलग वापिस उसकी क्लास, ठीक है। अब बात करेंगे कि सर इनके अंदर क्या होगा, खास बात ये होगी कि इसके अंदर कॉर्ड पाई जाएगी। कॉर्ड कहने का मतलब सर इसके अंदर नोटोकॉर्ड पाई जाएगी। हाँ, द्विपार्श्व सममिति पाई जाएगी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है सर, बायलेटरल सिमेट्री तो पाई जाएगी। ये कैसे होंगे सर? ट्रिप्लोब्लास्टिक होंगे, सिलोम उपस्थित होगी, जिसकी बातें हम पहले से ही कर चुके हैं। अरे बात समझ में आ रही है क्या सबको? बहुत बहुत आसान, एकदम बड़े मजेदार, समझने की कोशिश करो, रटो मत। इंसान कैसे, कॉर्डेटा, क्या क्या खास बात, तो जल्दी से बात कर लो सर। इसके अंदर रीढ़ की हड्डी होगी और ये पॉइंट अंग तंत्र होंगे। क्या हमारे शरीर के अंदर तंत्र नहीं है क्या? बिल्कुल होंगे। क्या हमारे हम त्रिकोर के नहीं है क्या? बिल्कुल है। जब हमारा निर्माण हुआ था, जब हमारा पूरा विकास हुआ था, तब हम बने थे एक्टोडर्म से, एंडोडर्म से और मीजोडर्म से। आप सभी को बताया था स्टार्टिंग के अंदर। सिलोम क्या हमारे अंदर नहीं होगी सर? क्यों नहीं होगी? सिलोम तो हमारे अंदर उपस्थित होती है, तभी तो इस स्टमक के चारों ओर दूसरे ऑर्गन होते हैं। अगर सिलोम नहीं होती तो ये दूसरे ऑर्गन कहाँ होंगे और हमारा जो शरीर होगा वो एकदम बिल्कुल सिकुड़ जाता। द्विपार्श्व सममित यानी बाइलेटरल इसके अंदर सिमेट्री पाई जाती है। मेरु रज्जु उपस्थित, वेरी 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 इंपॉर्टेंट। इसके अंदर क्या होगा sir? Spinal cord. Spinal cord कहने का मतलब मेरु रज्जु इसके अंदर क्या होगी? उपस्थित होगी। अरे हीरे मोतियों, इसके अंदर क्या होगी? मेरु रज्जु इसके अंदर क्या होगी? उपस्थित होगी। मेरु रज्जु कहने का मतलब सर स्पाइनल कॉर्ड उपस्थित होती है और मेरु रज्जु होती है सर बहुत बहुत कोमल। एक बार वापस सुनना, मेरु रज्जु कैसी होती है सर? बहुत बहुत कोमल। और मेरु रज्जु के चारों ओर भगवान ने क्या कर दी? उसको दे दी हड्डियां दे दी। और हड्डियां क्या कहलाएगी? ये कहलाएगी सर रीढ़ की हड्डी कहलाएगी, ये वर्टिब्रा कहलाती है, कसेरु की कसेरुका कहलाती है। अरे बात समझ में आ रही क्या? हाँ।
पूंछ जीवन की किसी अवस्था में उपस्थित होती है, यानी जो कॉर्डेटा होते हैं उनके अंदर जीवन के अंदर, जीवन काल के अंदर पूंछ हो भी सकती है, नहीं भी हो सकती है, लेकिन एक टाइम ऐसा था जिसके अंदर पूंछ उपस्थित थी। ये जिम्मेदार है, ये जो हड्डी होगी हमारे शरीर के अंदर एक कॉकिक्स हड्डी पाई जाती है, ये जिम्मेदार होती है कि हमारे अंदर भी, मनुष्य के अंदर भी क्या थी, पहले पूंछ थी। और जो कॉर्डेटा के जो सदस्य होते हैं उनके अंदर तो पूंछ पाई जाती है। किस किसी सदस्य के अंदर पूंछ पाई जाती है, इसके अंदर कशेरुक दंड उपस्थित होगी। अरे भाई सीधी सी बात है, कशेरुक दंड कहने का मतलब सर, कशेरुक दंड कहने का मतलब रीढ़ की हड्डी। मैंने आपको क्या बताया कि अगर मेरु रज्जु है, बात समझना सर, ये मेरु रज्जु क्या होती है, एक बार वापिस समझो, एक बार वापिस समझो। ये हो गया भाई दिमाग हो गया अपना, ब्रेन हो गया, ब्रेन से जुड़ा हुआ एक धागा, ब्रेन से जुड़ा हुआ, मस्तिष्क से जुड़ा हुआ अपना जो ब्रेन है उसके पीछे की साइड में क्या होगा, एक धागा होगा। वो धागा क्या करेगा, बड़ा इंपॉर्टेंट होगा, ध्यान देना। वो धागा ऐसे ही मतलब बिल्कुल एकदम फर्जी नहीं होगा, इंपॉर्टेंट धागा काम होगा जो क्या करेगा, दिमाग का हिस्सा होता है, ये सूचनाओं को कलेक्ट करने का काम करेगा, इंफॉर्मेशन को कलेक्ट करने का काम करेगा। यहां पर किसी ने पिन चुबाई, जल्दी से मस्तिष्क को पता चला ये सूचना कहां से गई, तो ये गई अपने मेरु रज्जु से होते गई। तो कहने का मतलब ये काम की चीज है, दिमाग का हिस्सा है, ब्रेन का हिस्सा है। तो भगवान ने क्या किया कि ये पीठ के अंदर क्या करेगी, इनके कभी लग जाती हैं तो ये जो मेरुरज्जु होती है वो कैसी होती है, कोमल। कैसी होती है, बात सुनो सभी, मेरुरज्जु स्पाइनल कॉर्ड कैसी होती है सर, ये बहुत बहुत कोमल होती है। तो कोमल होगी तो इसको अब तोड़ने नहीं देना है, वो टूटने नहीं चाहिए, ठीक है। तो उसको भगवान ने क्या कर दिया, उसके चारों ओर क्या दे दी भगवान ने, यहाँ पर कशेरुक दंड उपस्थित कर दिया। क्या कर दिया उसने, कशेरुक दंड। कहने का मतलब रीढ़ की हड्डी, वर्टिब्रा यहाँ पर क्या कर दिया, प्रेजेंट कर दिया। बात समझ में आ रही है क्या? चलो ठीक है, अब बात करेंगे कॉर्डेटा को हम दो पार्ट के अंदर डिवाइड करते हैं। कॉर्डेटा को रीढ़ की हड्डी वाले को भी वापस दो पार्ट के अंदर, एक को बोलते हैं हम प्रोटोकॉर्डेटा। क्या बोलेंगे इसको, प्रोटोकॉर्डेटा, यानी कॉर्डेटा से पहले वाले जो सदस्य हैं वो क्या कहलाते हैं अपने, प्रोटोकॉर्डेटा। और एक को क्या बोलेंगे हम, वर्टिब्रेटा। क्या बोलेंगे इसको, वर्टिब्रेटा। अब बात समझना, बात समझना, प्रोटोकॉर्डेटा और कॉर्डेटा का मतलब क्या हुआ। इनके अंदर नोटोकॉर्ड पूरी तरीके से डेवलप और सभी के अंदर उपस्थित नहीं होगी, और इसके अंदर रीढ़ की हड्डी और इसके अंदर मेरु रज्जु उपस्थित होगा। तो कॉर्डेटा की बातें आप सभी को समझ में आ चुकी होगी। कॉर्डेटा नाम से पता चला है, खास बात क्या सर, इसके अंदर रीढ़ की हड्डी पाई जाती है, इसके अंदर मेरु रज्जु पाई जाती है। बात समझ में आएगी क्या? तो देखते हैं अब प्रोटोकॉर्डेटा क्या होता है। तो स्टार्ट करते हैं प्रोटोकॉर्डेटा। जो भी प्रोटोकॉर्डेटा होगा वो प्रोटोकॉर्डेटा वाले जो जीव, उसको प्रोटोकॉर्डेटा बोल सकते हो या फिर क्या बोल सकते हैं इसको, हेमिकॉर्डेटा। क्या बोल सकते हैं इसको, हेमिकॉर्डेटा। क्या बोलेंगे इसको, प्रोटोकॉर्डेटा, या फिर क्या बोलेंगे इसको, हेमिकॉर्डेटा बोलेंगे। ध्यान देना, ये जो जीव होते हैं वो कैसे होते हैं, कीड़े रूपी। कैसे होते हैं वो, कीड़े रूपी होंगे, कर्मी रूपी होंगे, ऐसे होंगे।
ऐसे पाए जाते हैं, वो जीव पाए जाते हैं इनके अंदर। कर्मी रूपी जीव होंगे, कर्मी रूपी जीव होंगे तथा ये समुद्र में पाए जाते हैं। ये कहां पर पाए जाएंगे? सारे के सारे समुद्र के अंदर पाए जाते हैं, ठीक है। और सिमेट्री कौन सी होगी अपनी? द्विपार्श्व सिमेट्री होगी। बातें तो वही है सारी के सारी। इसके अंदर जो शरीर का जो संगठन पाया जाएगा वो शरीर का संगठन कौन सा पाया जाएगा इसके अंदर? हाँ भाई, इसके अंदर कौन सा पाया जाएगा सर? अंग तंत्र पाए जाएंगे, ठीक है, अंग तंत्र पाए जाएंगे इसके अंदर। सेकेंड बात, त्रिकोर की कैसे होता है यह? त्रिकोर की ट्रिप्लोब्लास्टिक, और ध्यान देना इसके अंदर क्या होगा? सिलोम इसके अंदर उपस्थित होगी। इसके अंदर क्या होगा? सिलोम तो इसके अंदर उपस्थित होगी। थर्ड बात, थर्ड बात सममिति की बात करेंगे, द्विपार्श्व सममित कैसे होते हैं? द्विपार्श्व सममिति। अरे बातें समझ में आ रही होगी सभी को। कैसे होता है ये सर? ये द्विपार्श्व सममित होंगे, जिसको काटने पर ये दो बराबर भागों में क्या हो जाएगा? डिवाइड हो जाएगा। क्या हो जाएगा भाई? डिवाइड हो जाएगा। क्या कहलाएगा अपना? द्विपार्श्व सममित प्राणी कहलाते हैं, ठीक है। और ध्यान देना इनके अंदर जो श्वसन के लिए इसके अंदर गिल्स पाए जाते हैं। गिल्स कहने का मतलब उसके अंदर पोर पाए जाएंगे, उसकी त्वचा के अंदर गिल्स पाए जाते हैं, जैसे मछलियों के अंदर पाए जाते हैं वैसे ही इसके अंदर गिल्स पाए जाएंगे। लिंग इसके अंदर अलग अलग होंगे। जीवन की अवस्था में नोटोकॉर्ड की उपस्थिति होती है। इसके अंदर क्या होगा? नोटोकॉर्ड की उपस्थिति होगी। उदाहरण क्या हो गया? ब्लेनोग्लोसस और हर्डमानिया। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट इसका उदाहरण है हेमिकॉर्डेटा या फिर प्रोटोकॉर्डेटा का उदाहरण। तो बेलेनोग्लोसस, बेलेनोग्लोसस एनसेटी का एग्जाम्पल है और हर्डमानिया, ये इनके एग्जाम्पल हो गए, उदाहरण हो गए। एक बार फिर समझिए, यानी ये जो जीव होंगे वो कहां पर पाए जाएंगे? सर समुद्र के अंदर पाए जाएंगे। भाई कहां पर पाए जाएंगे ये सारे के सारे जीव? समुद्र के अंदर पाए जाएंगे। और ध्यान देना इनके अंदर क्या उपस्थित होगी? इनके अंदर नोटोकॉर्ड उपस्थित होगी। ट्रू, ट्रू कहने का मतलब एकदम वेल डेवलप इसके अंदर कॉर्डेटा, वेल डेवलप इसके अंदर मेरुरज्जु और इसके अंदर रीढ़ की हड्डी नहीं पाई जाएगी, तो उसको क्या बोलेंगे? अब हम नोटोकॉर्ड बोलते हैं। क्या बोलेंगे इसको? हम नोटोकॉर्ड बोलते हैं। उदाहरण क्या हो गया इसका? बेलेनोग्लोसस। क्या उदाहरण हो गया इसका? बेलेनोग्लोसस। और क्या हो गया इसका उदाहरण? हर्डमानिया इसका उदाहरण हो गया। चलो ठीक है, हम बात करेंगे आगे वर्टिब्रेटा की बात करेंगे। वर्टिब्रेटा कहने का मतलब जिसके अंदर ट्रू, इसके अंदर रीढ़ की हड्डी पाई जाती है। अब रीढ़ की हड्डी जिसके अंदर पाई जाएगी उसको क्या बोलेंगे हम? कॉर्डेटा। क्या बोलेंगे इसको हम? जिसके अंदर रीढ़ की हड्डी पाई जाती है उसको क्या बोलते हैं हम? कॉर्डेटा। और कॉर्डेटा की खास खास बातें हमने देख ली। इसके अंदर क्या पाई जाती है? रीढ़ की हड्डी पाई जाएगी। क्या पाई जाएगी इसके अंदर? रीढ़ की हड्डी पाई जाती है। और खास बात क्या, इसके अंदर मेरु रज्जु पाई जाती है। क्या पाई जाती है इसके अंदर? मेरु रज्जु पाई जाती है। अब देखो बात समझो, इसको वापस हमने किंगडम सबसे पहले क्या देखा था हमने? किंगडम।
और किंगडम के नीचे क्या आता है? सभी बोलेंगे हाँ, बहुत बढ़िया। किंगडम के नीचे आता है सर डिवीजन, अगर वो प्लांट है तो, अगर एनिमल है तो क्या आता है? फाइलम। क्या आता है अपना? फाइलम। ये हो गया फाइलम, किंगडम, फाइलम, और फाइलम के नीचे क्या आता है अपना? क्लास। क्या आती है अपनी? क्लास। ठीक है, तो अपना किंगडम कौन सा चल रहा है? एनिमेलिया। कौन सा चल रहा है अपना? एनिमेलिया। और उसका जो फाइलम है वो फाइलम कौन सा चल रहा है? किंगडम कौन सा? एनिमेलिया, ध्यान देना। फाइलम कौन सा है अपना? कॉर्डेटा। फाइलम कौन सा हो गया? कॉर्डेटा। और कॉर्डेटा के अंदर वापस हम बात करेंगे, अब क्लास की बात करेंगे। क्लास कहने का मतलब वर्ग, क्लास कहने का मतलब क्या हो गया? हम बात करेंगे उसके वर्ग की बात करेंगे। इसके कितने वर्ग होते हैं, कॉर्डेटा के कितने वर्ग, ध्यान देना, अलग अलग वर्ग होंगे, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो कौन कौन से वर्ग होते हैं कॉर्डेटा के, वापस कौन कौन से वर्ग होंगे? तो सबसे पहला हो गया अपना मत्स्य। क्या हो गया? मत्स्य। मत्स्य कहने का मतलब उसको बोलेंगे हम पिसिस। क्या बोलेंगे इसको? फाइसिस या फिर पिसिस, जो भी है उसको पिसिस बोलते हैं, पाइसिस या पिसिस। और उभयचर, क्या बोलेंगे इसको? उभयचर। पिसिस, पिसिस यानी क्या हो गया? मत्स्य। और उभयचर, उभयचर कहने का मतलब क्या हो गया? एम्फीबियंस। क्या बोलेंगे इसको? एम्फीबियंस, एम्फीबियंस। ठीक है, और बात करेंगे हम किसकी? सरीसृप। किसकी बात करेंगे हम? सरीसृप, जिसको क्या बोलते हैं हम? रेप्टाइल। क्या बोलते हैं इसको? रेप्टाइल्स। समझना बिल्कुल एकदम ट्रिक से इन सभी को याद कर लेंगे। एविज, एविज यानी क्या हो गया? पक्षी। और स्तनधारी, स्तनधारी कहने का मतलब क्या हो गया? मैमल्स। क्या हो गया भाई? मैमल्स हो गया। अब बात को समझना, कॉर्डेटा के अंदर वापिस कितने वर्ग, कितने वर्ग, कितनी क्लास होगी? तो सर कॉर्डेटा के अंदर बात की है मास्टर ने कितनी? पांच क्लास की बात की है। कौन कौन सी पांच क्लास? तो सबसे पहले बात की इसके अंदर सर, सबसे पहले इसके अंदर बात की है सर किसकी? मत्स्य की बात की है। मत्स्य कहने का मतलब मछली वाला, बात समझो, मत्स्य कहने का मतलब मछली वाला वर्ग, जिसके अंदर हम किसके बारे में पढ़ते हैं? मछलियों के बारे में पढ़ते हैं, नाम से पता चला है। और मछलियों को क्या बोलेंगे हम? पिसिस बोलते हैं। क्या बोलेंगे इसको? पिसिस बोलते हैं, ध्यान देना।
उभयचर, उभयचर यानी सर क्या होता है? एम्फीबियंस, जो जब उनकी इच्छा होती है तब पानी के अंदर, जब इच्छा नहीं होती है तो स्थल पर। कहने का मतलब ये धरती पर और धरती पर और ये पानी में दोनों में पाए जाते हैं, यानी स्थल पर और पानी के अंदर दोनों में पाए जाते हैं। क्या कहलाएंगे? उभयचर कहलाएंगे। लेकिन ध्यान देना, इन सभी के अंदर ये तो हो गई, इन सभी के अंदर ये तो हो गई। अरे चल क्या रहा है? कॉर्डेटा, जिसके अंदर क्या होगा सर? रीढ़ की हड्डियां होती हैं, रीढ़ की हड्डियां होती है, इसके अंदर सर मेरुरज्जु उपस्थित होती है। इसमें सर कोई दिक्कत वाली बात नहीं है हमें। अब इसको वापस मैंने पांच वर्ग के अंदर डिवाइड किया, मैंने नहीं किया, जिसने भी किया, वैज्ञानिकों ने किया, पांच वर्गों के अंदर डिवाइड किया। पहला वाला कौन सा हो गया सर? पिसीज हो गया। पिसीज कहने का मतलब क्या हो गया? मछली वाला। सेकंड क्या हो गया इसके अंदर? उभयचर। उभयचर कहने का मतलब एम्फीबियंस। उभयचर कहने का मतलब क्या हो गया? एम्फीबियंस। एम्फीबियंस कहने का मतलब सर जो पानी के अंदर भी पाया जाएगा, हाँ, और किसमें पाया जाएगा सर? ये बाहर भी पाया जाएगा। बात करेंगे सरीसृप। सरीसृप कहने का मतलब, अरे नाम से पता चल रहा है सर, सांपों वाला वर्ग, सांपों वाला वर्ग, और सांपों वाले वर्ग को क्या बोलते हैं हम सर? रेप्टाइल बोलते हैं। नाम कैसे पता चला सर? रेप्टाइल यानी रेंग के चलते हैं। ये कैसे चलते हैं? ऐसे रेंग के चलते हैं, मिट्टी के अंदर लेट के चलते हैं, उसको क्या बोलेंगे हम? सरीसृप बोलेंगे। एवीज कहने का मतलब सर उड़ने वाले, और उड़ने वाले कौन होते हैं? पक्षी होते हैं। और अगला वाला कौन सा हो गया अपना? स्तनधारी। सभी याद करेंगे भाई, सभी याद करेंगे। स्तनधारी कहने का मतलब सर क्या हो गया? मैमल्स हो गए। मैमल्स कहने का मतलब सर नाम से पता चला जिसके अंदर स्तन होते हैं, क्या कहलाएंगे? स्तनधारी। तो वैज्ञानिकों ने भी देखो क्या किया, बड़े दिमाग से अलग किया। अब देखो वैज्ञानिकों के साथ में एक दिक्कत आ गई। वैज्ञानिकों के साथ में दिक्कत यह आई कि रीढ़ की हड्डी के हिसाब से तो सबको अलग कर दिया कि रीढ़ की हड्डी है सभी अलग आ जाओ, और सब देखो एनिमल एनिमल है जिसके अंदर खून है सभी एनिमल वाले अलग आ जाओ, एनिमल अलग आ गए। अब एनिमल के अंदर भी वापस उन्होंने क्या किया, बिना रीढ़ की हड्डी वाले अलग चले जाओ, रीढ़ की हड्डी वाले अंदर आ जाओ। रीढ़ की हड्डी वाले कहने का मतलब कॉर्डेटा। लेकिन वहां पर भी लोचा, कुछ लोग पानी के अंदर ही रहते हैं जिनके अंदर फेफड़े वगैरह पाए नहीं जाते, गिल्स पाए जाते हैं। क्या नाम दिया उनको? मत्स्य यानी पिसीस वर्ग दिया। और कुछ लोग तो ऐसे बिल्कुल जिसके अंदर जो पानी में भी पाए जाते हैं, बाहर भी पाए जाते हैं, और त्वचा के अंदर मतलब ऐसे पोर पाए जाएंगे, उनको क्या बोला? उभयचर बोला, एम्फीबियंस बोला। कुछ लोग ऐसे जो रेंग के चलते हैं, सरीसृप नाम दिया। कुछ उड़ते हैं और किसी के अंदर क्या होगा? स्तन पाए जाते हैं। तो बताओ आप माइंड लगा सकते हो हम कैसे, अरे हम कैसे, आप कैसे बताओ। तो हम कैसे भाई? स्तनधारी। कैसे होते हैं हम? स्तनधारी, यानी हमारे अंदर स्तन पाए जाते हैं, स्तन पाए जाते हैं, बच्चे को जन्म देते हैं, अंडे को जन्म नहीं देंगे। क्या कहलाएंगे? अपने स्तनधारी कहलाएंगे। अब देखो बात समझना, अब बात समझना, कैसे याद कैसे करेंगे इसको, तो ध्यान देना। मत्स्य यानी क्या हो गया? पीसीस। इंग्लिश में क्या बोलते हैं इसको, अंग्रेज लोग क्या बोलते हैं इसको? पीसीस बोलते हैं। इंग्लिश के अंदर इसको क्या बोलते हैं? पीसीस बोलते हैं। पीसीस से क्या उठाया मैंने? पी उठाया। अरे याद हो जाएगा क्या? पीसीस बोलूं या मत्स्य बोलूं एक ही बात है, ठीक है, यानी पीसीस हो गया। एम्फीबियंस, इसकी स्पेलिंग में से मैंने क्या उठाया, उसको ए उठाया। बात समझना, उभयचर को क्या बोलते हैं? एम्फीबियंस बोलते हैं अंग्रेज लोग, तो उनको क्या बोला हमने? यानी एम्फीबियंस बोला। रेप्टाइल यानी क्या दिखा हमने? आर. पक्षी कहने का मतलब उसको एवीज बोलते हैं, और एवीज से क्या लिया? ए लिया। मैमल्स स्तनधारी को क्या बोला हमने? एम लिया। बात समझ में आ रही क्या? मैमल्स यानी उससे क्या उठाया हमने? एम उठाया। एवीज, रेप्टाइल और क्या हो गया अपना एम्फीबियंस, और क्या हो गया अपना पीसीज हो गया, पाइसिस हो गया। क्या बन गया अपना? परम बन गया। क्या बन गया? परम वैभव। अब नाम सुना होगा आपने, परम वैभव, परम नाम सुना होगा, परम। तो परम आपको याद करना है। कॉर्डेटा के अंदर वापिस क्या याद करना है? पांच चीजें। पांच कौन? परम। किसको याद करना आपको? परम, P A R A M, परम। बहुत बहुत बढ़िया, काम अपना बहुत ही आसान हो गया। अब कैसे परम? तो देखो परम, P A R A M. बताओ, पी कहने का मतलब सर पीसीस, और पीसीस कहने का मतलब मत्स्य, मत्स्य कहने का मतलब मछली वाले। ए कहने का मतलब सर एम्फीबियंस, ए कहने का मतलब क्या हो गया? एम्फीबियंस, और एम्फीबियंस कहने का मतलब सर होता है उभयचर, उभयचर। एम्फीबियंस कहने का मतलब सर क्या हो गया? उभयचर। हम इतने भी बच्चे नहीं हैं, इतना तो पता चलता है हमें, यानी उभयचर हो गया। आर कहने का मतलब होता है सर रेप्टाइल। आर कहने का मतलब क्या होता है सर? रेप्टाइल्स, और रेप्टाइल्स कहने का मतलब होता है सर सरीसृप। क्या होगा सर? सरीसृप होता है। ए कहने का मतलब होता है सर एवीज, और एवीज कहने का मतलब होता है पक्षी वगैरह। और मैमल्स, और मैमल्स कहने का मतलब, अरे क्या लिखा भाई, यानी क्या हो गया सर? मैमल्स, और मैमल्स कहने का मतलब होता है सर स्तनधारी, और जिसके अंदर पाए जाते हैं स्तन क्या कहलाएंगे? स्तनधारी कहलाएंगे। बात समझ में आ गई क्या? कॉर्डेटा के बाद में वर्ग स्टार्ट करता हूं मैं, कौन सा वाला? पिसीज। पिसीज कहने का मतलब मछली वाला। पिसीज कहने का मतलब क्या हो गया? मछली वाला। तो देखते हैं मछली वाला, स्टार्ट करते हैं वर्ग मत्स्य। कौन सा वर्ग? मत्स्य। मत्स्य कहने का मतलब पीसीज। हाँ ध्यान देना, उसे क्या उठाया मैंने? पी उठाया। ये देखो पी, बात समझ में आ रही क्या? तो पीसीस यानी मछली वाला। और ये कैसे जीव होते हैं? सीधी सी बात है, मछली जल की रानी है, मछली हमेशा जल में पाई जाती है। क्या बाहर पाई जाती है क्या? नहीं, कोई विचार करने वाली बात नहीं है। जो मछली वाला जो अपना वर्ग है, जो मछली वाला जो वर्ग है, वो मछली वाला वर्ग मछली वाला वर्ग कहां पर पाया जाएगा? अपना जलीय जीव है। कैसा जीव है? अपना जलीय जीव है। जलीय कहने का मतलब सर ये जल में पाया जाता है। सीधी सी बात है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं होनी चाहिए सर। जल में पाया जाता है, शरीर कवच युक्त होगा। शरीर कैसा होगा? कवच युक्त होगा। उनके ऊपर की साइड में एक मोटी सी लेयर पाई जाएगी। अरे मछली के ऊपर आपने देखा होगा मोटी सी एकदम हार्ड, एकदम सूखी सूखी ऐसी लेयर्स पाई जाती है, एकदम हार्ड कैसी लेयर पाई जाती है, सूखी सूखी लेयर पाई जाती है। तो शरीर कैसा होगा? कवच युक्त होगा। और इनके अंदर क्या होते हैं? गिल्स होते हैं। बात में आ रही क्या? यानी उनके अंदर आपने सुना होगा, बचपन के अंदर पढ़ा होगा, उनके अंदर गलफड़े पाए जाते हैं। और गलफड़ों से क्या करेगा? गलफड़ों के अंदर क्या होते हैं? गिल्स होंगे। ठीक है, ये होगी मछली होगी, अरे मछली बन गई भाई। देखो तो इनके अंदर क्या होगा? इनके अंदर क्या होगा? यहां पर ऐसे गिल्स होंगे और उसे क्या करेंगे? इसको क्या बोलेंगे हम? गलफड़े बोलेंगे या फिर क्या बोलेंगे इसको? गिल्स बोलेंगे। और इसे क्या करेगी? ये शोषण करती है। इसे क्या करेगी? ये शोषण करेगी। लेकिन बताओ हम कैसे करेंगे? सर हमारे अंदर तो पाए जाते हैं क्या? फेफड़े पाए जाते हैं। हमारे शोषण के लिए क्या पाए जाते हैं? हमारे अंदर फेफड़े पाए जाते हैं। लेकिन मछलियों के अंदर सर ऐसी कोई व्यवस्थाएं नहीं होती हैं। बहुत बहुत बढ़िया। तो यहां पर क्या होंगे? गिल्स उपस्थित होंगे। ध्यान देना, इसमें बच्चों वाली बातें हैं बिल्कुल। हम जानते हैं कि मछलियों के अंदर गिल्स प्रेजेंट होते हैं और इनके अंदर जो सिमेट्री पाई जाती है वो कौन सी पाई जाती है? रेडियल सिमेट्री पाई जाती है। इनके अंदर कैसी पाई जाती है? रेडियल सिमेट्री, अरिय समित जो तैरने में मदद करती हैं। हृदय दो कक्ष युक्त होगा और ठंडे खून वाले होते हैं। ध्यान देना, इसका जो हृदय होगा वो कैसा होगा? दो कक्ष वाला होगा। बात को समझना। बात करूंगा मैं सबसे पहले इसके परिसंचरण की बात करूंगा। परिसंचरण, परिसंचरण कहने का मतलब मैं इसके सर्कुलेशन की बात करूंगा। इसका जो सर्कुलेशन पाया जाएगा वो कैसा पाया जाएगा? खुला। कैसा पाया जाएगा? इसके अंदर खुला पाया जाएगा। खुला कहने का मतलब ओपन टाइप का। कैसा पाया जाएगा? ओपन प्रकार का पाया जाएगा, इसके अंदर सर्कुलेशन पाया जाएगा। अब देखो बात को समझना और इसके मैं हृदय की बात करूं, अगर मैं बात करूं मानव के हृदय की तो हृदय कैसा होगा? ऐसा होगा जिसके अंदर चार खाने होते हैं, चार चैम्बर होते हैं, अरे भी आलिंद और नीले होते हैं। लेकिन ध्यान देना, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, मैं बात करूं अगर मछली की तो मछली के अंदर जो हृदय होगा वो हृदय होता है दो चैम्बर युक्त। कैसा होगा? दो चैम्बर युक्त, जिसके अंदर आलिंद और क्या होगा? नीले होगा। आलिंद और नीले होगा। चैम्बर कितने उसके अंदर? दो, दो कोष्ठ की हदें। लेकिन हमारे अंदर कितने कोष्टक? हमारे हृदय में कितने कोष्टक? चार कोष्टक। ऊपर वाले दो आलिंद, दो नीले। मछलियों के अंदर कितने कोष्ठ की हदें? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ध्यान देना, मछलियों के अंदर दो कोष्ठ की हदें होता है। तो उनके अंदर जो हदें होंगे वो कैसे होंगे? दो कोष्ठ की हदें होंगे। खून कैसा होगा? ठंडा खून होगा। ध्यान देना, हमारा खून कैसा होता है? गर्म खून होता है। मछलियों का खून कैसा? ठंडा खून होगा।
अंडे देने वाले होंगे जिनसे नए जीव बनते हैं। ये क्या करेंगे? ये अंडे देते हैं। मछली क्या करते हैं? अंडे देते हैं। और कुछ का कंकाल उपस्थित व कुछ की कुछ कुछ का हड्डियों से बना हुआ। किसी किसी के अंदर कंकाल पाए जाते हैं और किसी किसी के अंदर हड्डियां पाई जाती है। ठीक है, उदाहरण क्या हो गया? शार्क, रोहू, कतला और क्या हो गया? टारपीडो आदि। मछलियों के अलग अलग वैरायटी होती है। कौन कौन सी होगी? कॉमन कतला, कॉमन कार्प होगी, ठीक है, रोहू होगी, कतला होगी, शार्क मछली आपने नाम सुना होगा। तो ये सारी बातें होगी। किसकी? मछलियों की बात होगी। क्या क्या बात होगी मछलियों की? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट बात होगी कि सर जो मछलियां होती हैं, जो मछलियां होती है उनके अंदर गिल्स प्रेजेंट होंगे, उनके अंदर गलफड़े प्रेजेंट होंगे, सारे के सारे जलीय होंगे, यानी मछली जल की रानी होती हैं। और उसके अंदर जो परिसंचरण होगा वो कैसा होगा? खुला होगा। कैसा होगा भाई? इसके अंदर खुला परिसंचरण होगा, यानी इसके अंदर सर ओपन टाइप का सर्कुलेशन होगा। और इनके अंदर दो कोष्ठ की हदें, कैसा होगा? दो कोष्ठ की हदें, दो कोष्ठीय हदें, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। इसके अंदर जो हदें होगा वो कैसा होगा सर? दो कोष्ठ की हदें होगा, यानी इसके अंदर दो चैम्बर पाए जाएंगे, एक कालीन और एक नीले। हाँ, बात करो अगर इसके एग्जाम्पल की बात करें तो कौन सा होगा? शार्क, रोहू, टॉर्पीडो, कॉमन कतला, कॉमन कार्प, ये इनके एग्जाम्पल होते हैं। अरे बात सुनने में आगे क्या, चलो आगे चलते हैं। हाँ भाई, पी ए, ए कहने का P A R A M, आपको परम याद करना है। पी कहने का मतलब पीसीस हो गया, पीसीस कहने का मतलब क्या हो गया? मछली होगी, मत्स्य। ए कहने का मतलब क्या हो गया? एम्फीबियंस, नाम से ही पता चल रहा है। जब इनका मूड हुआ पानी में, जब इनका मूड हुआ कहां पर आगे? स्थल पे आगे। कहने का मतलब जो स्थल पे पाए जाते हैं, जो पानी में पाए जाते हैं, प्यार मोहब्बत से कहलाते हैं, ये एम्फीबियंस कहलाते हैं। क्या कहलाएंगे भाई? ये एम्फीबियंस कहलाते हैं। तो यह भूमि तथा जल दोनों में पाए जाने वाले प्राणी होते हैं। अरे भाई एम्फीबियंस अगर कहीं नाम सुन लो आप, एम्फीबिया अगर कहीं नाम सुन लो, एम्फीबिया कहने का मतलब उभयचर, नाम से पता चला उभयचर। उभय कहने का मतलब दोनों जगह पे पाए जाते हैं, जो भूमि पर पाए जाते हैं, जो जल में पाए जाते हैं, जो स्थल पर पाए जाते हैं और जो जल में पाए जाते हैं, क्या कहलाते हैं वो? उभयचर कहलाते हैं। क्या कहलाएंगे भाई वो? उभयचर कहलाएंगे, यानी क्या कहलाएंगे? एम्फीबियंस कहलाएंगे। क्या कहलाएंगे भाई इसको? एम्फीबियंस कहलाएंगे। और इससे रिलेटेड जो वर्ग होगा उसको क्या बोलेंगे हम? एम्फीबिया। क्या बोलेंगे भाई इसको? एम्फीबिया बोलेंगे। कोई इसमें बुराई वाली बात नहीं होनी चाहिए। और ध्यान देना, एम्फीबियंस उभयचर में कौन आते हैं? मेंढक वगैरह आते हैं, ये आपको फोटो दिख रहे होंगे, ठीक है। यानी त्वचा पर ग्रंथियां उपस्थित होगी, इनकी स्किन के ऊपर ग्लैंड उपस्थित होगी, ठीक है ना, इसकी स्किन के ऊपर ग्लैंड उपस्थित होगी। आपने मेंढक को हाथ में लिया होगा, जब मेंढक को हाथ में लेते तो वो क्या करेगा, हमारी स्किन के ऊपर केमिकल छोड़ देता है, हमारी स्किन के ऊपर केमिकल छोड़ देगा। तो आपने देखा होगा कि जब मेंढक को हम हाथ में लेते हैं, जब मेंढक को हाथ में लेते हैं तो हमारा हाथ भी क्या हो जाता है, ऐसा लुब्रिकेंट वो स्रावित करता है। यानी इसकी स्किन के ऊपर क्या पाई जाती है, कुछ ग्रंथियां पाई जाती हैं।
उसकी स्किन पर ग्रंथियां पाई जाती है। इसका जो रुधिर होगा वो कैसा होगा? ठंडा होगा और हृदय तीन कोष्ठक का बना हुआ होगा। इनका जो हृदय होगा वो कितने कोष्ठक का बना हुआ? तीन कोष्ठक का बना हुआ, ठीक है, जिसमें से क्या होगा? दो आलिंद होंगे, दो आलिंद होंगे और एक क्या होगा इसके अंदर? नीले होगा। इसको क्या बोलेंगे हम? त्रिकोष्ठकीय हृदय। क्या बोलेंगे इसको? त्रिकोष्ठीय हृदय। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ध्यान देना। हमारा हृदय कैसा? चतुर्कोष्ठकीय, यानी हमारे अंदर चैम्बर कितने हैं? चार चैम्बर। लेकिन मैं बात करूं अगर उभयचर की बात करूं, उभयचर कहने का मतलब एम्फीबियंस की बात करूं, हाँ, तो एम्फीबियंस के अंदर बताओ कितने कोष्ठकीय हृदय हो गया? हाँ बहुत बढ़िया, कितने कोष्ठकीय हृदय हो गया इसके अंदर? इसके अंदर हो गया सर तीन कोष्ठकीय हृदय हो गया। और ध्यान देना, श्वसन गिल्स या फेफड़ों के द्वारा होंगे। इसके अंदर श्वसन होगा वो किसके द्वारा होगा? फेफड़े पाए जाते हैं इसके अंदर, बिल्कुल फेफड़े पाए जाते हैं और वो गिल से भी कर सकते हैं। गिल्स कहने का मतलब त्वचा पर जो मौजूद जो पोर होंगे उसको गिल्स बोलते हैं। पानी में अंडे देने वाले होंगे। पानी में अंडे देने वाले कहने का मतलब क्या हो गया? इनके अंदर बाह्य निषेचन होता है। बाह्य निषेचन, बाह्य निषेचन कहने का मतलब क्या हो गया? एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन। अब इस टर्म को समझो, इस मतलब को समझो। बाह्य निषेचन कहने का मतलब क्या हो गया? बाहरी निषेचन। ये क्या करेंगे? मेल मेंढक और फीमेल मेंढक, नर तथा मादा आपस में क्या करते हैं? एक शुक्राणु छोड़ दिया, एक ने क्या छोड़ दिया? अंडाणु छोड़ दिया। किसमें छोड़ा उसने? पानी के अंदर। किसमें छोड़ा? पानी के अंदर। और पानी के अंदर क्या होगा? उसका निषेचन होगा। शरीर से बाहर हुआ निषेचन, और शरीर से बाहर क्या बनेंगे? उसके अंदर अंडे बनेंगे। क्या कहलाएगा ये? बाहरी निषेचन कहलाएगा। उदाहरण क्या हो गया? एम्फीबियंस का उदाहरण क्या हो गया? जो पानी के अंदर भी होते हैं, जो पानी के बाहर भी चलते हैं, तो इसका उदाहरण क्या हो गया? टॉड हो गया, मेंढक हो गया, और क्या हो गया? सालामेंडर हो गया। क्या हो गया? सालामेंडर। ये देखो क्या बुल फ्रॉग हो गया। एम्फीबियंस ये india के अंदर पाया जाने वाला, ये बड़ा वाला जो मेंढक होगा उसको क्या बोलेंगे हम? बुल फ्रॉग बोलेंगे। राना टिग्रिगस इसका नाम होता है, राना टिग्रिना इसका नाम होता है। बात में आगे क्या, तो ये हो गए किसके? एम्फीबियंस की बातें खासकर। ये आपको फोटो दिख रहे होंगे, सालामेंडर होगी, ठीक है, सालामेंडर हो गया, मेंढक, टॉड वगैरह, ये सारे किस में आते हैं? एम्फीबियंस में आते हैं। किस में आएंगे भाई? ये एम्फीबियंस में आएंगे। जानी कहने का मतलब ये पानी के अंदर भी पाए जाएंगे और जब इनकी इच्छा होगी तो ये भूमि के अंदर भी पाए जाते हैं। अरे बात समझ में आ रही क्या? बहुत बहुत बढ़िया। आगे चलते हैं भाई। पी के बाद में एम्फीबियंस, एम्फीबियंस के बाद में क्या आएंगे? रेप्टाइल्स। क्या आएंगे भाई? रेप्टाइल कहने का मतलब सांप। बहुत बढ़िया। रेप्टाइल कहने का मतलब क्या हो गया? सांप, सरीसर्प, नाम से पता चल रहा है, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं, नागराज को बुलाते हैं, सांप को बुलाते हैं। हाँ भाई, सरीसर्प की बात करेंगे। सरीसर्प कहने का मतलब रेप्टाइलिया, सरीसर्प रेप्टाइलिया जो रैंक के चलते हैं, जो रैंक के चलते हैं, ऐसे ऐसे चलते रहते हैं भाई, ऐसे चलते हैं, ऐसे।
इसको क्या बोलेंगे हम? रेप्टाइल्स बोलेंगे। और अधिकांश कैसे होते हैं ये? स्थलचर। अधिकांश कैसे होते हैं? स्थलचर। आपने देखा होंगे कछुआ हो गया, सांप हो गए वगैरह, ये मैक्सिमम कहां पर पाए जाते हैं? धरती के ऊपर पाए जाते हैं। लेकिन इसके कुछ सदस्य जैसे कि कछुआ हो गया और पानी वाले कुछ वाइपर वगैरह सांप वगैरह होंगे, वो कहां पर पाए जाते हैं? अपने पानी के अंदर पाए जाते हैं। कहां पर पाए जाएंगे भाई? पानी के अंदर पाए जाते हैं। लेकिन इसके जो मैक्सिमम, इसके जो अधिकांश जो सदस्य होंगे वो कहां पर पाए जाएंगे? बहुत बहुत बढ़िया, वो कहां पर पाए जाएंगे सर? वो पाए जाएंगे कहां पर पाए जाएंगे? वो पाए जाएंगे जमीन पर पाए जाएंगे। कहां पर पाए जाएंगे? अधिकांश कहां पर पाए जाएंगे? जमीन पर पाए जाएंगे। और शरीर पर सल्क श्वसन फेफड़ों के द्वारा करेंगे। इसके अंदर फेफड़े होंगे, ध्यान देना, इनके अंदर फेफड़े होंगे और शरीर के ऊपर क्या होंगे? सल्क होंगे। ठीक है, शरीर के ऊपर क्या होंगे? सल्क होंगे। और इसके अंदर प्रेजेंट होते हैं फेफड़े, इनके अंदर फेफड़े प्रेजेंट होंगे और शरीर के ऊपर सल्क यहाँ पर पाए जाते हैं। शीत रुधिर, शीत कहने का मतलब ध्यान देना, जो रुधिर होगा वो खरम, जो गर्म खून होगा वो स्तनधारियों का होता है, बाकी सबका खून कैसा हो गया? शीत कहने का मतलब ठंडा रुधिर होगा, उसके अंदर गर्म खून वाले नहीं होंगे। हृदय त्रिकोष्ठीय, लेकिन मगरमच्छ का हृदय चतुर्कोष्ठीय। Very very important, very very important, ध्यान देना। अगर मैं बात करूं मछली की, अगर मैं बात करूं मछली की तो दो कोष्ठीय, दो कोष्ठीय, दो कोष्ठीय कहने का मतलब जिसके अंदर कितने कोष्ठक होते हैं सर? दो कोष्ठक। कितने कोष्ठक हो गए इसके अंदर? दो कोष्ठक। अगर मैं बात करूं किसकी, हाँ अगर मैं बात करूं उभयचर की बात करूं, मेंढक की बात करूं, ध्यान देना, अगर मैं बात करूं मेंढक की बात करूं तो मेंढक का हृदय कैसा सर? त्रिकोष्ठीय। कैसा होगा? त्रिकोष्ठीय। अगर मैं बात करूं सांपों की वगैरह, अगर मैं सांपों की बात करूं तो इनके अंदर भी कैसा होगा सर? त्रिकोष्ठीय हृदय होगा, त्रिकोष्ठीय हृदय। लेकिन इसका एक अपवाद है, क्या? मगरमच्छ। मगरमच्छ के अंदर कैसा? अपने जैसा, बस ऐसा समझो मगरमच्छ अपने जैसा ही है सेम, क्योंकि उसके अंदर भी चार हृदय, चार मतलब कोष्टक हृदय के अंदर, हमारे अंदर भी कितने कोष्टक? चार कोष्टक। तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, जो मगरमच्छ होगा जिसके अंदर जो हृदय होगा वो कैसा होगा? चतुर्कोष्ठीय, चार यहां पर होंगे कोष्टक होंगे। Very very important, very very important भाई, बहुत बहुत महत्वपूर्ण बात होगी। हाँ भाई आगे चलते हैं। ये कैसे होंगे? कवच युक्त होंगे। कैसे होंगे? कवच युक्त अंडे देते हैं। आपने देखा होगा ये अंडे देते हैं, कैल्शियम कार्बोनेट का यहाँ पर उनके चारों ओर में कवच होगा और वो अंडे देते हैं। ठीक है, उदाहरण के लिए क्या हो गया अपना? उदाहरण के लिए हो गए सांप, हो गए सांप हो गए, कछुआ, छिपकली, मगरमच्छ आदि।
क्या सर मगरमच्छ भी सांपों में आता है क्या? बिल्कुल, मगरमच्छ भी किसमें आएगा? चापों के सांपों के अंदर आएगा। और जो कछुआ होता है, कछुआ वो भी किसमें आएगा? अपना मगरमच्छ के अंदर आएगा। वे तो कोई बात नहीं, लेकिन क्या छिपकली भी सांपों के अंदर आएगी क्या? बिल्कुल, जो छिपकली होती है, छिपकली अपन घरों के अंदर देखते हैं और उसे डरते हैं काफी लोग, ठीक है, तो वो भी किसमें आती है? सरीसृप के अंदर आती है, वो रेप्टाइलिया के अंदर आती है। बिल्कुल भी ये सांपों के कैटेगरीज की हैं, सांपों के कैटेगरी की हैं, ध्यान देना। ये हो गए सांप हो गए, ये क्या हो गया अपना, ये क्या हो गया? गिरगिट हो गया, ये क्या हो गया? गिरगिट हो गया। ये सारे किसमें आते हैं? तो इसका उदाहरण क्या हो गया? सांप हो गया, कछुआ हो गया, छिपकली, मगरमच्छ वगैरह, ये सारे किसमें आते हैं? हाँ, ये किसमें आते हैं? सारे के सारे सरीसृप के अंदर आते हैं, रेप्टाइल के अंदर आते हैं। अरे बात समझ में आ रही क्या? बहुत ही बढ़िया, चलते हैं आगे। हाँ भाई, बात करेंगे इसके बाद में परम को याद रखना, पी ए आर, आर के बाद में आता है ए, ए कहने का मतलब एवीज, और इसके लास्ट कौन सा रहेगा अपना? मैमल्स। एवीज के बाद में क्या रहेगा? मैमल्स। कहने का मतलब क्या हो गया अपना? स्तनधारी। बात करेंगे एवीज, एवीज कहने का मतलब उड़ने वाले, एवीज कहने का मतलब नाम से पता चल रहा है उड़ने वाले। अब बात आती है कि सर ये उड़ते क्यों हैं? अरे भाई उड़ते इसलिए हैं क्योंकि इनकी हड्डियां होगी वो कैसी होती है? खोखली होती है। इनकी हड्डियां कैसी होती हैं? खोखली होती हैं। और इनकी हड्डियों के अंदर, इनकी हड्डियों के अंदर भाई साहब क्या होता है? हाँ बहुत बढ़िया सर, इनकी हड्डियों के अंदर हवा भरी होती है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इनकी हड्डियों के अंदर क्या होती है? हवा भरी हुई होती है। तो बात आती है सबसे पहले कि इनके अंदर क्या होगा, शरीर पर क्या होंगे इसके अंदर? यह उड़ने वाले प्राणी होते हैं, यह उड़ने वाले जीव होते हैं। अब उड़ते क्यों हैं? क्योंकि इनके हड्डियों में, हड्डियों में हवा भरी होती है। इनकी हड्डियों के अंदर क्या हुआ? हवा भरी हुई होगी, जिसके कारण क्या हो गया, ये हल्कापन महसूस करते हैं। और उड़ने के लिए इसके अंदर क्या पाए जाते हैं? फेदर्स पाए जाते हैं, यानी इसके अंदर पंख पाए जाते हैं। और पंख क्या करते हैं? उसको उड़ने में सहायक होते हैं, इसको उड़ाने में सहायक होते हैं। तो बात समझेंगे सभी, बात को समझो भाई सभी, यानी इसके अंदर जो खून होगा वो कैसा होगा? गर्म खून होगा। सीधी सी बात है, इसके अंदर खून कैसा होगा? गर्म खून होगा। और उसके बाद में आने वाले जो मैमल्स हैं उसका भी खून कैसा होगा? गर्म खून होगा। हदे कैसा? चार हदे। हमारे अंदर भी कैसा? चार। तो कहने का मतलब हमारे और इनके अंदर कोई ज्यादा डिफरेंस नहीं है। इनके अंदर हदे कैसा? सर इनके अंदर तो दो वाला, इनके अंदर किन के कैसा? तीन तीन, और बाकी वाले के अंदर कैसा? चार चार कोष्टक वाला हदे। अरे बात समझ में आ रही है क्या? चार कोष्टक, तीन कोष्टक, दो कोष्टक। इसका मतलब क्या?
हृदय और हृदय के अंदर अगर दो चैम्बर हैं क्या कहलाएंगे? द्विकोष्ठीय हृदय। हृदय के अंदर अगर तीन चैम्बर हैं तो क्या कहलाएंगे? त्रिकोष्ठीय। हृदय के अंदर अगर चार चैम्बर है क्या कहलाएंगे? ये अपने चतुर्कोष्ठीय हृदय कहलाएंगे। ध्यान देना, परम को याद रखना है, इस परम के अंदर पी के अंदर कैसा? द्विकोष्ठीय हृदय। ए और आर के अंदर यानी कौन सा वाला? एम्फीबियंस और रेप्टाइल, एम्फीबियंस और सांपों के अंदर कौन सा वाला हृदय हो गया भाई अपना? हाँ बहुत बढ़िया सर, इसके अंदर हो गया त्रिकोष्ठीय हृदय। और एवीज और कौन सा हो गया अपना? मैमल्स, इसके अंदर कौन सा हृदय हो गया सर? चतुर्कोष्ठीय हृदय, यानी इसके अंदर चार चैम्बर पाए जाते हैं। बात समझ में आ गई क्या? हाँ भाई। श्वसन किसके द्वारा करेंगे? फेफड़े पाए जाएंगे सर, हमारे अंदर भी फेफड़े, इनके अंदर भी फेफड़े। कहने का मतलब ये मिलते जुलते हैं, लेकिन बात एक कि सर हम उड़ते नहीं है, वो उड़ते हैं, बाकी लगभग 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 समान है सारी चीजें। हमारे अंदर भी गर्म खून, उनके अंदर भी गर्म खून। चार कोष्ठ की हदें, श्वसन किसके द्वारा? फेफड़ों के द्वारा करेंगे, लेकिन अलग क्या हो गया? शरीर पर पंख पाए जाते हैं। हमारे अंदर क्या पंख पाए जाते हैं क्या? नहीं, हमारे अंदर पंख नहीं पाए जाते, इनके चारों ओर क्या पाए जाते हैं सर? पंख पाए जाते हैं। शरीर सिर गर्दन धड़ व पूंछ में विभाजित होगा, हमारे जैसा ही होगा, ध्यान देना। लेकिन हम भी आते हैं, लेकिन हमारे अंदर पूंछ नहीं, लेकिन जो हमारे दूसरे वाले जो जैसे कि शेर हो गया, बकरी होंगे, कुत्ते होंगे, ये सारे के सारे मैमल्स के अंदर आते हैं, स्तनधारियों के अंदर आते हैं, ध्यान देना। तो शरीर सिर गर्दन धड़ पूंछ में विभाजित होगा और अग्रपाद पंखों में रूपांतरित होंगे। इसके जो आगे वाले जो पैर होते हैं वो पंखों का रूप ले लेते हैं, वो मॉडिफाइड हो जाते हैं और पंखों का रूप ले लेते हैं। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट बात, ये अग्रपाद पंखों में रूपांतरित हो जाते हैं। नर व मादा अलग अलग होंगे, सीधी सी बात है, हमारे जैसा सिस्टम होगा, नर अलग मादा मादा अलग अलग होंगे, ध्यान देना। बातें समझ में आ रही क्या आप सभी को? हमारे जैसे ही विशेषता पाई जाती है। हाँ, हमारा क्या हो गया? सिर गर्दन धड़ वक्ष उदर, इनमें क्या होगा? अलग अलग वो शरीर हमारा डिवाइड होगा। पक्षियों के अंदर भी ऐसा ही होगा, उड़ने वाले के अंदर भी ऐसा ही होगा। हमारा भी गर्म खून, इनका भी गर्म खून। हाँ, अगर हम बात करें इनके अंदर पंख पाए जाते हैं, हमारे अंदर पंख नहीं पाए जाते हैं। हमारे अंदर भी चतुर्कोष्ठकीय हद है, इनके अंदर भी चतुर्कोष्ठकीय हद है। नर मादा हमारे अंदर भी अलग अलग, इनके अंदर भी अलग अलग। एग्जाम्पल क्या हो गया? कोआ कबूतर मोर आदि उड़ने वाले, कोआ कबूतर मोर गोरैया चिड़िया पक्षी सारे उड़ने वाले, है ना। वो सारे के सारे किस में आएंगे? तोता मैना, ये सारे किस में आएंगे भाई? ये सारे के सारे किस में आएंगे? एवीज के अंदर आएंगे। एवीज कहने का मतलब पक्षी वर्ग, उड़ने वाले, सारे के सारे उड़ने वाले। अरे भाई कबूतर, कबूतर, तोता, मैना, मोर, गोरैया, कोयल, ये सारे किस में आएंगे भाई? उड़ने वाले के अंदर आएंगे, पक्षी वर्ग के अंदर आएंगे। और बात समझ में आ रही क्या? बहुत बहुत आसान और बहुत बहुत बढ़िया बात। चलते हैं आगे।
लास्ट अपना कौन सा वाला है? हाँ भाई स्तनधारी। स्तनधारी कहने का मतलब मैमल्स। ये देखो आपको दिख रहे होंगे अच्छे अच्छे फोटो, लेकिन ध्यान देना सर ये क्या स्तनधारी की बात की, लेकिन इसको मछली यहां पर फोटो दिख रहा है। बिल्कुल सही सुना है आपने, सही पकड़े हो सभी। स्तनधारी यानी कुछ ऐसी मछलियां होती हैं, वो कैसी होती है? स्तनधारी होती हैं। अरे भाई कैसी होती हैं? कुछ मछलियां कैसी होती हैं? स्तनधारी होती है, जिनके क्या पाए जाते हैं? स्तन पाए जाते हैं। बिल्कुल ये क्या हो गया अपना हिरण हो गया, ये क्या हो गया चमगादड़। अरे सर चमगादड़ भी स्तनधारी होती है क्या? बिल्कुल, बहुत बहुत बढ़िया। यानी ये अपवाद के स्वरूप आपको याद रखना है। आप क्या करोगे? हाँ बच्चे यहां पर गलती करते हैं कि सर चमगादड़ तो उड़ती है, उड़ती है तो सीधी सी बात है ये तो पक्षी वर्ग की होगी, लेकिन ये गलत बात है बाबू, ये गलत बात है। ये क्या होंगे अपने शेर चित्ते, शेर चित्ता हो गया ये अपना, ठीक है ना, ये क्या हो मार्सुपियन हो गया, ये सारे। तो सबसे बड़ा वर्ग ध्यान देना, सबसे बड़ा वर्ग, सबसे बड़ा फाइलम नहीं बोला है, ध्यान देना, सबसे बड़ा फाइलम तो कौन सा अपना ऑर्थोपोडा, कौन सा हो गया ऑर्थोपोडा। लेकिन अगर मैं कॉर्डेटा के अंदर बात करूं, सबसे बड़ा कॉर्डेटा के अंदर बात करूं मैं अगर सबसे बड़ा, तो सबसे बड़ा कॉर्डेटा के अंदर कौन सा हो गया भाई अपना स्तनधारी वर्ग सबसे बड़ा। अरे इंसान की कमी नहीं है, शेरों की कमी नहीं है यहाँ पर, इंसानों की कमी नहीं है, चमगादड़ों की कमी नहीं है, वेल की कमी नहीं है। कहने का मतलब स्तनधारी प्राणी भी कोई कम नहीं है, सांपों वगैरह इनसे तो ज्यादा ही है ना। अरे इंसान वगैरह इन सांपों से, मछलियों से, मगरमच्छों से, इनसे तो ज्यादा ही है। तो कहने का मतलब ये सबसे बड़ा है। सबसे बड़ा कहने का मतलब इनके अंदर विराट मात्रा के अंदर यानी बायोडाइवर्सिटी पाई जाती है, जैव विविधता पाई जाती है। शरीर बाल युक्त गर्म रुधिर वाला समतापी, शरीर के तापमान के समान ही क्या होगा? खून होगा। ध्यान देना, समतापी कहने का मतलब जो शरीर का तापमान है वही क्या होगा? अपना खून का तापमान होगा। शरीर बाल युक्त होंगे, इसमें कोई लोचे वाली बात नहीं है। शरीर पर बहुत बात, जो बाल होंगे वो बहुत उगते हैं। गर्म रुधिर वाला होगा, खून कैसा होगा? गर्म होगा। स्तन ग्रंथियां पाई जाती हैं, बाह्य कान उपस्थित होंगे, स्तन ग्रंथियां पाई जाती है इसके अंदर। हमारे शरीर के ऊपर स्तन ग्रंथियां पाई जाती हैं, यानी मैमरी ग्लैंड पाई जाती है, जिससे क्या बनता है? दूध बनता है। लेकिन ध्यान देना, मैमरी ग्लैंड होती है दो प्रकार की, एक होती है इनएक्टिव यानी निष्क्रिय, दूसरी कौन सी होती है? एक्टिव। निष्क्रिय पाई जाती है मेल के अंदर, नर के अंदर ये जो स्तन ग्रंथियां होगी वो कैसी पाई जाती हैं? अक्रिय पाई जाती है यानी निष्क्रिय पाई जाती है, जो काम नहीं करती है। लेकिन फीमेल के अंदर कैसी पाई जाती है? क्रियाशील होती है। फीमेल के अंदर ये दूध का निर्माण करती है। अरे भाई मेल के अंदर दूध का निर्माण क्यों करेंगे? ठीक है, सीधी सी बात होगी। स्तन ग्रंथियां बाह्य कर्ण उपस्थित, जिनके अंदर क्या होंगे? बाहर की साइड में कान उपस्थित होते हैं। अरे भाई इसको चीज को रटने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। शरीर पर बाल भरपूर मात्रा के अंदर पाए जाएंगे और बाहर की साइड में कान पाए जाएंगे, स्तन पाए जाएंगे। नाम क्या दे रहा है इसका? स्तन धारी। तो स्तनधारी कहने का मतलब जिसके अंदर स्तन पाए जाते हैं। श्वसन फेफड़ों के द्वारा करेंगे, फेफड़े पाए जाते हैं हमारे अंदर, लंग्स पाए जाते हैं, तो श्वसन किसके द्वारा करेंगे हम? लंग्स के द्वारा करेंगे, यानी किसके द्वारा करेंगे? बहुत बढ़िया, श्वसन करेंगे किसके द्वारा? हम फेफड़ों के द्वारा। ये क्या करेंगे? सीधे ही बच्चों को जन्म देते हैं। ध्यान देना, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। जो भी पक्षी होते हैं वो किसको जन्म देते हैं? अंडे को जन्म देते हैं। और हम क्या करेंगे, यानी जो मैमल्स होते हैं, जो स्तनधारी होते हैं, वो सीधे ही किसको जन्म देते हैं? सर बच्चों को जन्म देते हैं, वो अंडों को जन्म नहीं देते। ध्यान देना, ये अंडों को जन्म नहीं देते। निषेचन क्रिया आंतरिक होगी, मैंने बताया था। निषेचन दो प्रकार का, निषेचन दो प्रकार का, एक होगा कौन सा वाला? आंतरिक। कौन सा वाला? आंतरिक। और दूसरा कौन सा होगा? बाह्य। आंतरिक कहने का मतलब निषेचन अंदर होगा, मेल फीमेल, यानी जो फर्टिलाइजेशन होगा शुक्राणु को फीमेल के अंदर छोड़ेंगे, निषेचन कहां पर होगा? अंदर की साइड में होगा। लेकिन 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 सुनना, लेकिन मैंने बात की थी किसकी? उभयचर की बात की थी, मैंने मेंढक की बात की थी। मेंढक के अंदर निषेचन कौन सा? बाहरी निषेचन होगा, बाह्य निषेचन होगा, एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन होगा। शिशुओं को जन्म देंगे, निषेचन बाह्य होगा, हदे चार कोष्ठ की होगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। माँ बाप द्वारा शिशु की देखभाल होगी, ध्यान देना। पक्षी वगैरह होते हैं वो क्या करते हैं, अंडे को जन्म देके छोड़ के चले जाते हैं, वापस आते तो हैं, लेकिन यहाँ पर क्या होगा, माँ बाप के द्वारा बच्चे की देखभाल होती है। ठीक है, उदाहरण क्या हो गया, मनुष्य। अरे हम किस में आते हैं, स्तनधारी आते हैं, हमारे अंदर स्तन पाए जाते हैं, हमारे शरीर के अंदर बाल पाए जाते हैं, और हमारे शरीर के अंदर बाहर की साइड में कान पाए जाते हैं। हमारे हदा, जो हमारा जो हर्ट होगा, जो हमारा हृदय होगा, वो कैसा होगा, चतुर्कोष्ठी होगा, यानी हृदय के अंदर जो चैम्बर होंगे वो कितने होंगे भाई साहब, पूरे चार चैम्बर पाए जाते हैं, हमारे अंदर चार कोष्ठी हृदय पाया जाता है। कंगारू, चूहा, हाथी, बिल्ली, चमगादड़, और ये क्या होगी अपनी व्हेल मछली, क्या होगी अपनी व्हेल होगी। बातें समझ में आ रही है क्या आप सभी को? तो हो गया अपना खत्म। पांच चीजें परम, कौन कौन सा याद आ रहा होगा सभी को, बहुत बहुत आसान बातें। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं, एक बार वापस सरसरी नजरों से सभी को देख लेते हैं। हमने बात की किसकी, जीव की बात की, हमने जीव की बात की, और जीव के अंदर हमने कौन सा देखा, हमने जंतु जगत, कौन सा देखा, जंतु जगत। और जंतु जगत के अंदर वापस देखा हमने अलग अलग प्रकार का, कौन सा वाला, पोरीफेरा। कौन सा देखा भाई साहब, Porifera Coelenterata, Porifera Coelenterata, Platyhelminthes, Aschelminthes, Annelida, Annelida, Arthropoda, कौन सा वाला आगे बोलेंगे सभी, मोलस्का, मोलस्का, इकाइनोडर्मेटा, और कौन सा वाला भाई, हेमिकॉर्डेटा, हेमिकॉर्डेटा और कौन सा वाला? कॉर्डेटा। बहुत बहुत बढ़िया, कौन सा वाला? कॉर्डेटा। और हमने कॉर्डेटा के अंदर वापस ध्यान देना, कितने देखे? पांच। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। कॉर्डेटा के अंदर कितने देखे हमने? पांच। सबसे पहला कौन सा वाला? मत्स्य संघ। मत्स्य, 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 अरे क्या लिखा, मत्स्य। मत्स्य कहने का मतलब पीसीज, मत्स्य कहने का मतलब पीसीज हो गया। परम आपको याद रखना, मत्स्य कहने का मतलब क्या हो गया? पीसीज हो गया। मत्स्य के बाद में क्या था अपना? एम्फीबियंस, एम्फीबियंस, एम्फीबियंस यानी उभयचर, उभयचर, एम्फीबियंस, मत्स्य, सरीसृप, एवीज स्तनधारी। स्तनधारी कहने का मतलब मैमल्स, एवीज यानी पक्षी वर्ग, सरीसृप यानी रेप्टाइल। आपको याद करना है इसके अंदर P A R A M, किसको याद करना है आपको? परम को याद करना है, यानी ये क्या होंगे इसके अंदर वर्ग हो गए, यानी परम याद करना है। बात समझ में आ रही है क्या? तो हमने बहुत ही आसान भाषा के अंदर, आसान लैंग्वेज के अंदर देखने की कोशिश की है। आशा करेंगे आप सभी को समझ में आ गया होगा। ठीक है, हो गया हमारा चैप्टर पूरा कंप्लीट, यानी कौन सा वाला? द क्लासिफिकेशन, वर्गीकरण। ओके, वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।